नमस्कार मैं ललित प्रजापती और न्यूजेटीन के सोचल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है पुनीत भी हमारे साथ जुड़े हुए है आजकल एक देश है बहुत चर्चा में है वो कह रहा है कि कभी उसे ब्रिक्स का हिस्सा बनना है फिर कभी वो कहता है कि म तुर्की की बात हो रही है अर्दुआन के आने के बाद तुर्की में बहुत कुछ बदला है मसलें उन्हें कहा जाता है खलीफा इसके अलावा उन्हें ताना शाह की भी उपाधी कई लोग देते हैं इन सब की बीच आज तुर्की से चर्चा को शुरू करेंगे और जो तुरकी के अगर बात की जाए तो नाटो का सदस्य है और अमेरिका, तुरकी और कई सारे देश नाटो में और इसके बावजूद तुरकी का जो रंग धंग या चाल चलन जिसको हम कह लें तो वो एक गुट में साथ होने के बावजूद अलग खड़ा रहने वाला और अपनी अलग राग अलापने वाला मुलक है तुर्की और बार बार तुर्की अपने बयानों से अपने जो जिस तरीके के उनकी कूट नितिक बाचीत है और वो सारी चीजें उनके ये कहलें कि उनके स्टांस जो होते हैं तुर्की के वो बाकी देशों को चिंता में भी डाल देते हैं क्योंकि तुर्की रशिया जो की नाठों के खिलाफ लट रहा है उसके साथ भी खड़ा हुआ है लेकिन तुर्की तुनक क्यों रहा है यहाँ अब शुरुआत कर लेते हैं इसी से तुर्की तुनक इसलिए रहा है क्योंकि इसराइल के ऊपर वो कह रहा है कि बरबर इसराइल कारवाई की है और इसी से तुरकी नाराज है क्यों कारवाई की है इसराईल ने बर-बर क्यों इसके पीछे कारण क्या है। दरसल अभी हाल ही में West Bank में जो इसराईल की तरफ से लगातार हमले किये गए हैं इसमें एक घटना घटी और इसमें घटना की जा रही थी, यहूदी बस थी, इसको लेकर यहाँ तर्की और अमेरिकी मूल की ये महिला है, दोनों देशों की उसके पास नागरिकता है, उसकी मौत हो गई। और उसको गोली मारी गई। सर में और इसी को लेकर तुर्की नाराज हो गया है और तुर्की अब ये कह रहा है कि गंभीर परिणाम इसराइल को इसके भुगतने पड़ेंगे उन्होंने सोशल मीडिया पर तुर्की के राश्टरपती अर्दवान जो हैं सोशल मीडिया पर उन्होंने लिखा है कि ये कार स्वाइय है और अब वो पहा रहे हैं मुस्लिम देशों को भी साथ रहा है कश्मीर के point of view को लेकर इस वजह से भारत से भी बहुत चीज़ें जुड़ती हैं अब क्या वाकई पुनीत युद्ध जैसी इस्थिती बन गई है तब क्या होने वाला है देखिए युद्ध जैसी इस्थिती तो बन रही है क्योंकि तुर्की आप जानी रहें तुर् भी बाहर अपने आपको अलग दिखाने की कोशिश करता है सबसे बड़ी बात ये कि तुर्की जो है वो मुस्लिम रधर हुट को अब बढ़ावा दे रहा है और ये इसराइल की तरफ सी आरोब भी लगाया जाता है कि एरान हो या तुर्की हो एक दूसरे को सपोर्ट कर रह है तो इसराइल भी ये मान रहा है और तुर्की की तरफ से अगर ये कह दिया गया है कि जो हमला आपने किया ये बरबर था और आपको गंभीर परिनाम भुकतने होंगे तो उसका मतलब हम समझ सकते हैं कि एक बड़ा युद्ध छिड़ सकता है और तुर्की और इसराइल आ आराज हुआ पड़ा है तो आप समझ सकते हैं कि ये इस्तिती गंभीर हो सकती है वाकई और अभी पुनी चुकी जिकर कर रहा है मैं इसराइल के रियक्शन पर भी बात करूँगा लेकिन जब भी इसराइल का नाम आता ऐसा लगता कहीं कोई उपद्रा तो नहीं हो गया एक आपको दे दूँ कि अभी खबर ये मिल रही है कुछ जो एक इंटरनेशनल न्यू सोसाइटी है उसने ये खबर दी है कि जो इसराइल है उसने भी सीरिया पर हमला किया है तकरीबन सूलह लोगों के मारे जानी की खबर है तीस से जादा गायल होने की बात भी निकल कर सामने आ रही है इस पर आगे हम चर्चा करेंगे लेकिन आज हमारा जो पॉइंट है वो इसराइल तुर्की अमेरिका इन सब को लेकर है तो अगला सवाल मेरा यह है कि इसराइल का किस तरह का रियक्शन आया वो बहुत कुछ रियेक्टिव है नितन्याहू इन सब मामलों में अग हमले जब करता है या वेस्ट बैंक में उसकी सैने कारवाई होती है तो उसके पास कोई ना कोई एक तर्क होता है कि हमने यह क्यों किया है सीरिया पर भी हमला कर दिया तो लेबनान से सटा हुआ है सीरिया देखिए और वहां पर सैने ठिकानों पर हमला किया है तो कुछ न हमारे खिलाफ जो है वो साज़िशे बुनी जा रही थी और अभी हाल ही में जो वेस्ट बैंक की बात हम कर रहे हैं वेस्ट बैंक में जो हमले हुए इसराइल की तरफ से ये कहा जा रहा है उसकी तरफ से प्रतिक्रिया जो आई है वो ये कहा जा रहा है कि जिस तरीके से गाज इसके लाड़ा के वहाँ पर पूरी तयारी कर रहे थे और इसलिए ये सैनी कारवाई यहाँ पर जरूरी हो जाती है इसलिए हमने यहाँ पर यह एक्शन लिया है बावजूद इसके एकी इंटरनाशनल दबाव बना हुआ है इसराइल के उपर कि ऐसा नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि बीते दिनों हमको याद है कि छे इसराइली नागरिक जो इनको बंधग बनाया गया था उनकी मौत हो गई थी और इसी को लेकर बेंजमिन नेतनियाहू अपने ही घर में गिरे हुए है उनके खिलाफ खुब प्रदर्शन भी चल रहा है अमेरिका भी इससे नाराज था दूसरी तरफ जो मधिस्तता कर रहे हैं अपने सत्ता में बने रहने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि बेंजमिन नेतनियाहू सबसे लंबे समय तक पद पर रहने वाले महां के प्रधानमंतरी हैं तो एक सत्ता की हनक भी आ जाती है और यही आरोप उन पर लग रहा है अमेरिका की तरफ से भी यह कहा गया कि की ज़रूरत नहीं थी क्योंकि शान्ति कीपात एक टिरह एक तरफ आप करते हो और दूसरी तरह आप ये ग्रोधा लेकर चिरा लेकर बेन रहा है, खी क्ट्रा ने क्रोर्वा इस तरह दुट क्या एक जो मट्रेके इसन होगा है, तो इसे लेकर इसराइल का क्या कोई reaction आया है अभी आपकी नजर में आया है देखिए इसराइल के तरफ से कोई reaction तो नहीं आया लेकिन इसराइल के तरफ से ये जरूर बार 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 ये कहा जा रहा है Jordan से मामला सामने आया Jordan की सीमा भी बिलकुल सठी हुई है और वहाँ जो हुई तो Jordan से इसराइल के रिष्टे बहुत अच्छे है लेकिन इसराइली प्रधान मंतरी बेंजमिन नितन याहू जो हैं वो ये कह रहे हैं कि इसके पीछे कहीं न कहीं इरान का हाथ है क्योंकि इरान इस तरीके से प्रोक्सी वार लड़ता रहता है चाहे फिर वो गाज़ा पट्टी से हमास की बात हो या फिर लेबनान से हिजबुला की बात हो वो इसी तरीके से वार लड़ता है और इसी लिए ये जो मैंने आपको बताया कि तीन इसराइली नागरिकों की जो मौत होई है इस मामले में भी उंगली ये शक की सुई जो है वो इरान पर ही घुमा रहे है और अभी भी अगर ये जो सब को चल रहा है इस मामले में भी घुम फिर कर बात जो है वो Benjamin Netanyahu की तरफ से एरान परी जाएगी बिल्कुल एक जो जहां से दरसल इस चर्चा का जो मूल बिंदू है वो यह है कि तुर्की यह चाहता है कि जो मुस्लिम कंट्रीज है वो एक हो जाएं इस तरह की बातें तुर्की कर रहा है इससे लेकर मैं आप से विस्तार से पूछूँगा लेकिन बात यह आ रही है कि तुर्की इस तरह की बातें कर रहा है मुस्लिम कंट्रीज एक हो जाएं यह और बात है कि जो टॉप 10 कंट्रीज हैं जहां मुस्लिमों के आबादी, मसलन भारत तीसरे नंबर पर है, दूसरे पर पाकिस्तान है, इससे पहले इंडोनेशिया है, भारत के बारे में कहा जाता है, 2050-60 तक सबसे जादा जो मुस्लिम आबादी वाला दुनिया में देश हो तो उसका सौधी अरब से इस बात को लेकर विबाद भी हुआ था, अज़े सौधी अरब के दबदबे की एक वजा है, मुसल्मानों की जो सबसे पवित्र जगा है, मक्का, मदीना, वो दोनों सौधी के पास हैं, और सौधी काफी हद तक खुले हुए मुलक की तरह उसका व भुत्व और जो इसराइल अपनी पावर को बढ़ा रहा है, उसको रोकने के लिए सारे मुसलिम कंट्रीज को एक होना होगा, और ये वही बात है जो इरान की तरफ से इसके पहले वक्त में कही जाती रही है, और जो आप सौधी अरब की जो बात बता रहा हैं, तो पहले हैं, उसी बिजनस की बात है, वो कहारे हैं, वो कहारे हैं, अब जब आप सारे मुसलिम कंट्री एक हो जाएगा, और अधियू में दखल जादा सथी अरब का है, वो एक्शल में क्या है, कि वो तुर्की जो है, अब नया तुर्क बनने की कोशिश में लगा हुआ है, क क्योंकि बीते अगर कुछ वक्त की बात कर ली जाए, तो तुर्की ने अपने आपको डवलप किया, खास तौर पर, अगर सैन्य ओकरणों की बात कर ली जाए, या फाइटर जट्स को बनाने की बात की जाए, तो वो अमेरिका को कहीं न कहीं टकर दे रहा है, और अगर सैन्य ताकत की भी बात कर ली जाए, तो सैन्य ताकत में पूरी दुनिया में ग्यारवे नंबर पर है तुर्की, तो आप ये समझेए कि तुर्की अब अपने आपको वो चाहता है, कि एक नया बॉस वैश्विक प्रभुत्व अपनी दिखाने की कोशिश कर रहा है, अच्छा एक तरफ ये नैटो में है, वो ठीक है कि अमेरिका डाटता रहता है इसराइल को कभी कभार, पर अंदर खाने तो बड़ी गहरी दोस्ती हैं, अमेरिका और इसराइल की, नहीं, लेकिन देखिए, अभी अंदर खाने दोस्ती है, लेकिन अभी जो छे इसराइली मारे गए, उसके बाद, और ये ये जो वाखिया हुआ, वेस्ट बैंक वाला, जिसके बारे में हम जिकर कर रहे थे, जिसमें, तुर्की अमेरिकी नागरिक्ता, दोरी नागरिक्ता वाली महिला, जिनका नाम है आईसे नूर एकजी इगी, इनकी जो हर्तिया हुई है, इनको जो मार डाला गया, इसमें, चुकि ये अमेरिका मूलकी भी थी, तो दो मुलक ऐसे हैं, अभी तक हमको, अगर वहां के नागरिक्ता को कुछ हो जाता, तो सबसे ज्यादा टेंशन म बढ़ता जा रहा है, बीते कुछ दिनों में देखा जाए, तो वेश्विक दबाव इस लिहाद से बढ़ रहा है, कि लगातार, अमेरिका भी ये कह रहा है, कि शान्ती स्थापित हो जाए, हमासे जो है, युद्ध खत्म हो जाए, फिर दूसरी तरफ ब्रिटेन ने भी मान रहा है, कि अंतराश्री मानव अधिकार कानूनों का उनलंगन हो सकता है, इन हथियारों के इदम पर, कुल मिलाकर प्रेशर बनाने का खेल ये पूरा चल रहा है, और तुर्की भी यही कर रहा है, तुर्की भी इंडारेक्ट प्रेशर बनाने की कोशिश कर रहा है, इसर तो क्या ही माना जाया आपने ब्रिटेन का जिक्र किया, अमेरिका का जिक्र किया, अंदर खाने से इसराइल में वैसे विरोध प्रदर्शन लगातार बाढ़ रहे हैं, वो चाह रहे हैं कि अब बंधा को रहाई होनी चाहिए शांती की मेच पर बैट कर, क्या नेतन्याहू की इस्थितियां लगातार बिगड़ती जा रही हैं, बिलकुल नेतन्याहू की इस्थितियां जो हैं वो लगातार बिगड़ती जा रही हैं, प्रेशर बढ़ता जा रहा है, और हमले दर हमले आप आपने जैसे बताया कि सीरिया पर हमला कर दिया, उधर लेबनान भी बिलकु गिरे हुए हैं लोग मान रहे हैं कि नेतनियावु युद्धु को जान बूज कर खेंच रहे हैं वो शांती नहीं होने देना चाहते हैं और युद्धु को जान बूज कर छेड़े हुए हैं तो ये सारी चीज़ें जो हैं अमेरिका की तरफ से दबाव बनाया जा रहा है वो लगातार दोरे कर रहे हैं कि शांती स्थापित हो सके मिस्र लगातार कोशिश कर रहा है कि शांती स्थापित हो सके मिस्र लगातार कोशिश कर रहा है कि शांती स्थापित हो सके मिस्र लगातार कोशिश कर रहा है कि शांती स्थापित हो सके मिस्र लगातार कोशिश कर र अगर जंग के हालाद बन रहे हैं फिर से दो मुलकों की भी टेंशन जैसे इस सितियां आ रही है तब कौन किस पर भारी देखे कौन किस पर भारी तो ग्लोबल फायर पावर एक रैंकिंग होती है साल 2023 की ग्लोबल फायर पावर की अगर बात कर ली जाए तो इसराइल का नमब की ये ग्लोबल फायर पावर होती है इनकी लिस्ट है इसमें इसराइल का नमबर 18 नमबर पर है जबकि तुर्की का नमबर 11 नमबर पर है एक तो ये बात हो गई दूसरी बात कि तुर्की जब मुस्लिम देशों को साथ में लाने की बात करा है तो हो सकता है कि कुछ मुस्लि भी सताथ में तुर्की के आकर खड़े हो सकते हैं. पड़ावसी तो हमको मिलते हैं, तो पड़ावसी मिले हैं, और पड़ावसीयों से तालुकात अच्छे रखना चाहिए, लेकिन वहां तो लगातार भिलंत हुई जा रही है, और अगर देखा जाए तो इसराइल में ही वेस्ट बैंक भी उसी गंदर का हिस्सा पड़ता है, व पड़ावसी हम चुन नहीं सकते हैं, जो दोस्त हमें मिले हैं, या हमने बनाए हैं, उनसे लगातार दुश्मनी जैसे इस्तियां और यह जैसे हैं, अमेरिका की नाराज़गी, और जिसका आप जिकर कर रहे हैं, जो प्रोटेस्ट कर रही थी, महिला उनका नाम बड़ा कठ तैreas बड़ाЯ जाती हैं, यह तैय है, बात वहीं से शुरू होई थी, कि पड़ोसी आप तैय नहीं कर सकते हैं, लुए जो दोस्त तैय आप ने किये हैं, वही उनसे ही अगर वही आप से नाराज हो रहा हैं, तो फिर यह सवाल है, और एक बात ऑर है कि यह चर्चा इसे आलोचना है उन्साब का बहुत स्वागत पुनीत का भी धन्यवाद बहुत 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 शुक्रिया